कि आप तब तक नहीं जीत सकते जब तक आप प्रयाश करना शुरू नहीं करते और आप तब तक नहीं हर सकते जब तक आप प्रयाश करना बंद नहीं कर देते नमस्काई दोस्टो सवागत आप सभी के हमारे online channel पे आज इस class करेंगे तो पूरा वीडियो बिल्कूल धयान αν سے प्राप्त हुआ है तो भारत को कौन सा इस्थान प्राप्त हुआ है इस रैंक में इस आप डूइंग बिजनेस में भारत को 63 इस्थान प्राप्त हुआ है और इस रैंक को किस और जारी किया जाता है इसे विश्व BENC के द्वारा जारी किया जाता है टोटल एक सो नभे देशों की बीच भारत के इसथान है 63 63 इस आप डूइंग बीजनेस मतलब जहां पे व्यापार करना आसान है ठीक है और यहां पे इस रैंक में पहले नंबर पर कौन से देश है New Zealand सबसे आखरी नंबर पर कौन से देश है सोमालिया का नाम आता है सबसे आखरी नंबर में The Doing Business दोहर 20 के अध्यन के नुसार देश का स्कोर 67.3 से बढ़कर 71.0 raising में सबसे बहतर देशों में से एक बन गया है तो इस तरक로상 करते हैं जादर क्या पूछा जाता है एक तो भारत का रेंग दूसरा टोटल बस्टाल देशों के बीच या क्तों कि देशों की बीच इस रेंग पहले नंबर पर कौन है इतना आपको ध्यां में रखना है New Zealand कर Adv retrouve नुजईलेंड पहले नंबर पर है तो आपको देखना है मैप में दीख सकते हैं यहाँ पर है New Zealand राजधानी है Wellington और मुद्र है New Zealand डॉलर दोलर Vid OD का मैप देश है उसे रिन देता है और कोई भी आर्थिक साहता रहता है तो यह उपलब्द कराता है विस्व बैंक समुव पांच अंतराष्टी संगटों का एक ऐसा समुव है जो सदस्य देशों को वित्त और वित्ती सलाह देता है इसका मुख्याल है वास्टिंग टन डीसी में है व इसके नाम पर रखा गया है तो इस सुरंग का नाम बदलकर श्यामा प्रशाद मुखर जी सुरंग रख दिया गया है यह सुरंग कहां परिस्तित है यह है जम्मू एं कास्मीर में इस सुरंग की लंबाई कितनी है नौ किलोमेटर इस सुरंग की लंबाई है नौ किलोमेटर कि चिराणी नासरी हाईवे टनल न केवल भारत की सबसे लंबी हाईवे टनल यहीं अच पितिimeter केंज शासित प्रदेश बना दिये गए जब मुकस्मिर जब राजय तरह था तो उस राज़नी के आधी श्री नगर और ठंड में राज़नी जम्मु शिप्ट कर जाती थी मीठे पानी के सबसे बड़ा जील वूलर जील जम्मुकस्मिर में और भारत की सबसे उत्री बिंदु इंद श्वाष्ट क मना जाता है आज के लाको दो vacant के बारे में आपको पढ़ाओं तो त्लßerdem से सुनेगा स्थ assistance दीवस कब मना जाता है प्रतिवस 24 अक्तुबर को मना जाता है इसकी सुरुवात कब की लगी थी 1948 में इसकी शुरुवात कर दी गई थी सेंउत राष्ट दिवस 1945 में सेंउत राष्ट चार्टर में प्रेवेश की सालकरह को चिन्नित करता है सैंउटराष्ट की श्ठाष्व ना कब गीए थी सीउटराष्ट 2000 में सैंउटराष्ट की 75 वी वर्सगार को मनाने के साह-सांद भवविश में वैस्विक सहयोग की भूमिका पर समावैसी वैस्विक बातचीत कर निर्मान करेगा तो दोहर 20 में 75 वी वर्षगार्ट मनाया गई है स्थापना 1945 में हुई थी इसका मुख्यारा न्यूयार्क में है और महासची अभी कौन है पुर्तकाल देश के एंटिनो गुत्रिस महासची में आप देश सकते हैं सैयुतराश्त के संहीराश्त के सजुinosuration के इनगली रसे साम क्या चाहते है चंतला प्रशन है कि हाली में विच्ववृकास शूचना दीवस कभ मनाया गया तो विच्ववृकास शूचना दीवस यह भी 24 अक्टूबर को ही मनाया जाता है ठीक है प्रतिवस 24 अक्टूबर को मन की गे थी क्यों इसे मनाया जाता है विकास की समस्याओं की और दुनिया का ध्यान आकरशित करने और उनके समाधाने तु अंतरराष्टी सहयोग को मजबूत करने के लिए इस दिवस को मनाया जाता है अगला प्रशन है भारती सेना की सिंदू सुदर्शन युद्यभ्याश कि कि स्थान पर आउजित की जाएगी सिंदू सुदर्शन याद रखेगा युद्यभ्याश का नाम सिंदू सुदर्शन यह कहां पर आउजित की जाएगी राजस्थान में राजस्थान के रेगिस्तान में इसे आउजित की जाएगी कब से कब तक 29 नवंबर से 4 दिसंबर त करेंगे इस अभ्यास में लेप्टिनेंट जन्रल एसके सेनी थल सेना और वायू सेना की उच्छी तालमिल की समिच्छा करेंगे वर्तमान में थल सेना देख्ष कॉन है जनरल वीपिन रावात और एयर चिप मार्शल है राकेश कुमार सी भधोरिया तो इन दोनों पॉइंट क भारत का सबसे बड़ा राज है राजिस्थान भारत का सबसे बड़ा राज है छेत्रफल की द्रिष्टी से लोकनित्य राजिस्थान का फेमस है घूमर पर्वव फेमस है गणगोर राश्टी उद्यान है घाना पक्छिवीहार टैगर जर है मुकुन हिल्स रन्थमबो सरिस जिसका अरावली परवत राजस्थान में है जिसकी सबसे उची चोटी पुछी जाती है नाम है गुरुशिकर और लूनी नदी राजस्थान में जो विश्व की एक मात्र नदी है जो धल में खत्म हो जाती है समुद्र में नहीं मिलती चाटवा प्रशन की हाल ही में हरियाना विधानसभा चुनाओं में भारती जनता पार्टी को कितनी सीटों पर जीत हासिल हुए है भारती जनता पार्टी को हरियाना में टोटल 40 सीट मिले हैं ठीक है हाल ही में संपन हरियाना विधानसभा चुनाओं में 90 सीटों वाली हरियाना विदानसभा में भारती जंड़ापार्टी को सारवाधिक 40 सीटे प्राप्त हुए इन चुनाओं में कांगरेस ने 31 सीट पर जीत दरज की है जननाय जंदा पार्टी को 10 सीटे प्राप्त हुए इसके अलावा इन चुनाओं में साथ सुतंत्र उमिद्वारों ने भी जीर दर्ज की है हर्याना विधान सबा में कुल कितने विधान सबा सीट है 90 इन में 73 सीटे सामाने वर्ग के लिए हैं जबकि 17 सीटे अनुसूचित जाती के लिए आरक्षित हैं हर्याना के हम बात करें तो मैप में आप देखें यह हर्याना मुख्यमंत्री मनोहर लाल ही अब रहेंगे राजदानी चंडीगर जो की पंजाब की भी राजदान है 1966 में इसे राज्य बना गया अठारवा समिधान संसुदन के तहत सबसे कम लिंगा नुपाद वाला राज्य हर्याना मात्र 889 879 तेक है और सरवाधिक केरल कितना 1084 नियूंतम सीसु लिंगा नुपाद भी हर्याना में ही है 834 पानीपत सोनीपत करनाल कैथल जैसे एतिहाशिक शहर भी हर्याना में है 7 प्रश्ण की हाल में महराष्ट विधानसवा चुनाओं में किस पार्टी ने सारवाधिक सीटों पर जीत दर्ज की है तो इन दोनों विधानसवा चुनाओं में महराष्ट और हर्याना में किसने जीते दर्ज की है भारती जन्ता पार्टी ने ठीक है तो महराष्ट विधान सहबा चुनाओं में भारती जन्ता पार्टी ने जीते दर्ज की है बिजेपी को 105 सीटे हासिल हुई है जबकि कांगरेस को 44, NCP को 54 और सीव सेना को 56 सीटे प्राप्त हुई है महराष्ट में सीव सेना और बीजेपी गडबंदन द्वारा सरकार बनाया जाने की उम्मीद है महराष्ट में विधान सहबा की कूल 288 सीटे हैं इसमें 234 सीटे सामान इवर्ग 29 सीटे अनुसूचित जाती और 25 सीटे अनुसूचित जन जाती के लिए आरक्षित है तो महराष सेना विए 58 की हालमने कव विश्व पोलियो दिवस मना घ्या तो विश्व पोलियो धिवस फीचॉबीस अक्टूबर को ही मना ALT आमने आज से कम आयू के बच्चों को होता है यह वायरस दूसीत जल दोरह एक वेक्टी से दूसरे वेक्टी में फैलता है तो वर्ल्ड पॉलीडर हम कब मनाते हैं 24 अक्टूबर को विस्वस्वस्वाइचन के बारे हम देखें तो विस्वस्वाइच संगठन एक ऐसी संस्ता है जो विस विर्षो स्वास दिवस मनाया जाता है तो यह आपको याद रखना है आगे बढ़ते हैं कोईशन नमर नौ देखते हैं नौ परशन की हाल में वूशु वर्ल्ड चैंपियंशिप में स्वर्णपदक जीतने वाले भारती कौन बने तो पहली बार स्वर्णपदक जीता गया है इस चैंपियंशिप में किसने प्रवीन कुमार में तो इसलिए यह कुश्चन भी इंप्रवीन कुमार ने जीता है वुशु वर्ल्ड चैंपियंशिप में स्वर्णपदक भारत की ओर से उन्होंने फाइनल में किसे आ रहा है फिलिपिन्स के रसेल डियाज को 48 किलोग्राम भार वर्ग में दो एक से पराजित इन्होंने किया नाम किया इनका प्रवीन कुमार यह प्रतियोगिता कहां आजुत की गई थी पंद्रवी संस्क्रण ठीक है पंद्रवा संस्क्रण इसका और वुशु वर्ल्ड चैंपियंशिप का आजन चीन के संगाय में किया गया वु अब देख सकते हैं कुछ इस तरह से दिखाए देटा है टूटल पांच स्टार है चाइना के नैशनल फ्लैग में कुश्च नबर दर्स है कि 2020 क्यू एस इंडिया यूनिवर्सिटी रैंकिंग में पहले इस्थान पर कौन सा संस्थान रहा तो इस रैंकिंग में पहले अन्थानों का मुल्यांकन किया गया था तो आप चाहो तो यह आठ पैरमिडर्स देख सकते हैं इतना महत्रपुन नहीं है इतना डिटेल नहीं पूछ रहा था आगे बढ़ जाते हैं कुछ अन्य महत्रपुन समाचार हम देखेंगे हाली में जम्मो कस्मीर के आइस अधिका सब्सक्राइब को स्टाफ सेलेक्शन कमिशन का चेर में निक्ति किया गया हाली में टेन इस्टेडीज इन कस्मीर हिस्ट्री एंड फॉलिटिक्स बुक का वीमोचन किया गया और इस बुक के लेख कौन है पदमस्री विजेता प्रोफेशर कासी नात पंडित है तो यह किया गया था तो भारत सबसे नीचे हिसमें इस सुझकांग में पेंसन लावत था सेवा निवरित कर्मचारियों को दिये जाने वाले लाभों के अधार पर देशों का मुल्यांकन किया गया था हाली में घोशना की गई कि फीफा क्लब विश्वकब 2021 का आजन चीन में किया जाएगा यूपी के मुख्यमंत्री योगी आधितनाथ ने कन्या सुमंगला योजना का शुभारम किया हाली में और इस योजना का उद्देश कन्या भून हत्या जैसी कूप रधा को समाप्त करना और परिवार नियोजन को बढ़ावा देना है तो यह पूशा जा सकता है क कन्या सुमंगला योजना कौन से राजी में शुरू किया गया यादखिए उत्तर प्रजिस में उडिशा में छोटे किसानों के लिए 16.05 करोड का करोड डॉलर का रिंड देगा विस्व बैंक करतार पूर को लेकर भारत और पाकिस्तान के मद्य समझोता हो गया है इस करीड अधिवे ने हाली में मुंबई उपनगरी नेटवर्क पर लाखो यारतियों को जल्ड टिकिट दिलाने के सुविधा के लिए 42 उपनगरी इस्टेनुस्टनों पर वन टच एटी वी एम लगवाए हैं हाली में मोहन बागान एथलेटिक्स क्लब ने नोबल पूरुसकार वि पिछले क्लास का सवाल हम देखेंगे सवाल था कि हाली में नीती आयव द्वारा जारी भारत नवाचार सुचकांक में कौन सा राज पहले नंबर पर है और इसका सही जवाब एक करनाटक और आप सभी ने सही जवाब दिया था इसी तरह पूरा वीडियो बिल्कुल ध्यान अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दिजीगा और दोस्तों में शेयर भी कर दिजीगा तो आज के लिए बस इतना ही नमस्कार धन्यवाद